पूरे वर्ल्ड की अगर बात करी जाए तो करोडो चैनल्स है जो अलग-अलग जॉनर्ज में हैं, अलग-अलग कैटिगरीज में हैं उसमें से दो बड़ी categories है motivation और education पूरे world में जो world का number one motivation channel है वो मेरा है और जो world का number one education channel है किसी independent creator का वो उनका है जो कि हमारे guest है उनके 17 million से जादा subscribers है Please give an energetic and welcome to the one and only answer जाद जाद जी कैसे है आप इससे पहले कि audience आप से कुछ पूछे या interact करे मेरे mind में एक question है आपके लिए जो बच्चे है वो आपके इतने दिवाने क्यों है इतने पागल क्यों है आपके पीछे मतलब मेरे comment section में भरा पढ़ाता खान सर कब आएंगे मतलब ऐसा क्या जादू कर दिया आपने बच्चों के ओपर ये सवाल हम आपसे भी पूछते है हमारे पर भी इतना comment है मेरे तो ओफिस में लोग चले आएंगी सर कब जा रहे हैं क्योंकि हम लोग का तो एग्जेक्ट है वहीं पढ़ाना है हम लोग का मेन है कि बच्चों को जो जरूवत रहती है कि अगर लड़का पढ़ने आए उसके मन में कोई डाउट नरा जाए हम उसको कहते हैं कि हम तुम्हें पढ़ा रहे हैं दूम है तो भूल के दिखाओ याद जरगे नहीं है प्लास आप इस प्राइस पॉइंट पर पढ़ा रहे हैं और यह सबसे कम है वहलूत पर कम है प्लास कालच्चर यहां अगरा है consumer के एंडियियां सित्या कृच्चर नहीं है हमरा इंडियां कंड़्चरे मनुर्व कुर्व प्राइस में उस ही यहां रहे है अग्सीजं जरिपा है एंड़ का सब जिंदगी वीडियो बनाएं, एक हमको कुछ आता है आज भी नही आता इतना तो हम देखके एक केमरा वारा तो हम चंफूज हो गए बापरेश हाँ हाँ तो हम एक़ दिन में वीडियो शुट किया पढ़ाने वाला टॉपिक था हमको उसके बात कभी वीडियो जरी खेट किर लिये हैं और यह जो जिनका डरा में यह कामरे भी नहीं थे उस टाइम और कैम थे पाइमरा था तो च्छे ताइम यह माईना यह लग गया तो उनके कैमरे से सूट किये, उन्होंने कोई चार्ज लिया, उसके बाद हम छोड़ी दिये, लोगडाउन लगा, तब हम कैसे पढ़ाएंगे, तो एक दिन, दो दिन करते करते, अचानक लंबा हो गया, तब हमको लगए, याद है कि ओ हो, मेरा एक चैनल भी है वहाँ पर, त उस समय उस पे लगग 30,000 सुस्क्राइबर हो चुके थे, तो जैसे लोगड़ाउन लगए तो पढ़ाएंगे तो पढ़ाना चाल किया, और पता नहीं किया लोगगों को पढ़ाई में इतना इंट्रेस्ट अगया कि अपना स्टाइल एसा है तो अपना स्टाइल एसा है तो समझाना तो उसे समझाना, वह समझा कि नहीं समझाना अगर लडगा आपके समझाने के बाद रागया तो आपकी गलती हह, लडगा हमसे पुछताएं सर इतनी भीड है आपके पास, तो सर राव्ड कैसे पूछेंगे, अम कर यह ए तुम डाव्ड बचेगा तो आपना पूछेगा तुम डाउट यहापने Confidence नेक्स लेवल है का अंसर का मानना पड़ेगा और शायद यही बज़े है इनकी जो ग्रोथ है उसका किसी ने शायद सपने भे भी नहीं सोचा होगा कि पिछले दो साल के अंदर-अंदर जो आपके चैनल की ग्रोथ हुई है जैसे आप खुद ही बता रहे हैं कि लोगडाउन के टाम पे आपके 30,000 के करीब सब्सक्राइबर्स थे आज की डेट में 17,000,000 है और मेरा एक क्वेशन और है इससे पहले कि ओडियंस में से आपसे कोई क्वेशन पूछे कि कई बार आप ऐसे भी टॉपिक्स टच करते हैं जो थोड़े से कॉंट्रोवर्शल है या थोड़े से सेंसिटिव हैं जिसके ओपर बात करने की हिम्मत बहुत ही कम लोगों में है तो आपको कभी यह नहीं लगता है कि कहीं ज्यादा तो नहीं हो रहा है इसको थोड़ा रोग देते हैं थोड़ा कम कर देते हैं क्योंकि कोई लाइन ही नहीं है वैसे तो बोलने को तो आप कुछ भी बोल दो कितना भी बोल दो हुई है कॉन्ट्रोवर्सी बहुत बार अचुली बच्पन से उमको फॉज में जाना था और फॉज बालों के लिए यह सब माइने नहीं रखता उसको करना है मतलब करना है तुम सामने कुछ भी रहो ड़जन्ट मैटर और मैंने यूट्यूब पर देखा कुछ वीडियो में कि आपका जो इंसिट्यूट है वहां पर आज से कुछ साल पहले कुछ ''च गिरे थे'' कुछ गिरे थे, यह जो बहुत सॉलीड जगा गिरा था फथा फता नहीं वह मतलब आपके आच पस ''च बम भी पता है कि टीचर की इजट किया जाता है' क्या बात है, क्या बातเห्या मैं समझ पा रहा हूं कि यह आपके अंदर जो अटिट्यूड यह कहां से आ रहा है क्योंकि आप बच्पन से ही फौज में जाना चाते थे तो आप जंग के मैदान में ही खड़े हैं एक तरीके से बस फर्क यह है कि आपके हाथ में कलम है हतियार ना हो करके कि आथियार से अदमी की जान जा सकती है कलम से बहुत ताकत होता है सीख्षा एक ऐसा अथियार हो हर कूरितियों से लड़ सकता है हर तरह की समस्याओं से और ये वह कायसा हाथियार एक मेटल डिटेक्टर में भी नहीं पकड़ाता थे मेरे कुस्चन यह है कि अभी प्राइवेट ओगनाइजेशंस में पीटिने का पनिस्मेंट का यह सिस्टम जो है खतम हो गया है हम आपके वीडियो में देखे हैं सर कि आप एक बड़ा सा रोल रखे रहते हैं पुलिस वाला लाठी हो अब पुलिस वाला लाठी है और स्टेज पे बुला के बच्चों को उसी से धुनाई सुरू कर देते हैं मस्त एकदम से तो सार मतलब की बच्चे मतलब की डरते नहीं आपसे और इस तरीके से कैसे कनेक्टेड हैं आपसे हैं और एक और कोस्टन सर यू पीसी का जो आप अपन आपसे मुझा कॉरा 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 कम्लीट करो एक उसी इस निक्टायाग कॉरा का उब यह नटाक इस नेक्रूर चाहिए लड़कों को जहां तक पीटने की बात है जब पढ़ने की बात आएगी तो उसको हम पूरे बहतरीन ढंग से पाइगी लेकिन जब सजा देने की बात तो वो भी बहतरीन धंग से होगा, इसे थोड़ी होगा कि बस एक के चीज बहतरीन धंग से होगा, और डर का होना बहुत ज़रूरी है, यह डर भी अपने आप में एक मोटिवेशन है, क्योंकि जब आपके अंदर एक थोड़ा सा डर रहे न, तो डर के भागिये मत, एक ऐसा डर जिसको आप लगे कि नई न, थोड़ा सा और करने की ज़रूरत है, फिर तो यह हम इसको क्रॉस कर जाएंगे तो लड़कों के अंदर यह डर बनाना भी ज़रूरी रहता है, और यह बात, यूपीएसी वाले की जो आपने बोला, बहुत सारे लड़के वेट कर रहे हैं, यूपीएसी की, क्योंकि दो धाइलाग फीस, सारे लोग एफॉर्ट नहीं कर सकते हैं, और हमारा वही रहता है, हम तो जादे तर हमारी स्टुडेंट देगे तो किसी के रिक्सा वला, सब्जी वला, यही लोग, इनको तर रही रहें से भरेंगे वापर, उसको रहें कहां से, तो ओल ओवर इंडिया से, कस्मी से कन्या कुमारी तक, गरीब से गरीब भी लाड़का उसको पढ़ सकता है, यही कुछ हजार रुपय मन्तली 12-14 साल का पड़ेगा, ख़तम हो जाएगा इतना महीं। यह जो डंडे वाली बात इनोंने कहीं, यह सच है, मतलब आप सच में डंडा रखते हो, पुलिस काई है और मारते हो, कि मतलब कोई लड़की छेड़ता है, या ऐसा कोई बी उल्टा-फुल्टा करता है, कुछ भी गलती करेंगे तो पिटाएंगे वो यहां पर, क्यामरे प कुछ भी पिटाना तो उनको फिक्स है, एक तो कोई मतलब विधायक जी थे उनके लड़का को पिट दिया तो चलाएंगे दल बल लेके अपना वह पे, उसने घर पे नहीं बताया था कि सर ने पिटा है, बस बोल दिया कोचिंग में पिटा है, बात में पता चला हम पिटे ह तो उसके पिटाजी मेरे सामने और पिटे है Sir, अपका सबसे बढ़ा डर क्या है? आप दोनों का फॉजी को डरे नहीं लगता है बागी अफसार से पुझी है आज के सेशन से पहले कोई डर नहीं था लेकिन आप मुझे इनकी कानिया सुनकर डर लग रहा है कहीं मैंने गल्ती से कुछ बोल दिया और इनोने कहीं पीछे कुछ रखा हुआ है और यहीं आकर के अगर इनोने मेरी पिटाई कर दी तो बहुत बुरा हो जाएगा तो इसलिए हमको थोड़ा डर लग रहा है आपी डिली किते गंटे क्लासे होती है 6-7 गंटे अभी भी खुदी करते हो आप हमारे स्टाप परिशान रहते है हम देड दो बज़े सोते हैं सुबच्छ बज़े उड़ जाते हैं परिशान रहते हैं ठीड आपकोः इसलिएward करेंगे आपी कोषहादध लिघ जाती है हम आपकोः तोर खोया थोड़ी रह गाम परिशान रहत दिन देन नहीं है यु कहीं जांके सोते रहत zeggen माम बांता है तु मिझस नाय तुमीचा नहीं आए दर सोजाए अपकी शादी होगी और नहीं बहलेगे अविए अब मेरी खुचाली देख्ट यू और अपने मुझे यहार देखाए और अजू अब तक मैंने आपको सिर्फोन या लैप्तप में नहीं देखा है दोने को आज फर्स ताम लाइच तो बहुत अच्छा लग रहा है तो मेरा को से जब हम लाइफ में कोई होइजेजन लेते कि हमें यह पर्टिकुलर चीज करनी है और क्योंकि हम डिसीजन लेते हैं कि हमारी आदत है कि Van आफ़े फिलें चार लोगों से पूस्त है कि टू बता तेरी क्या रहिए तो उन में से अगर कोईंगे prof लासे हैं कि और भी आफेक्ट नहीं दे अपने उपर? दूसरे से शला लेने से पहले एक बार खुद उस पर रिसर्च कर लेना चाहिए ताकि आप सामने वाला क्या सला दे रहा है आपको समझ में आना चाहिए यहाँ आपर कई बार ऐसे होते हैं कि दूसरे वाले को एक्सपिरियंस होता है तो अगर आपको पहले से आइडिया है उसके बारे में आप बहतरीन ढंग से रिसर्च की है कि क्या इसमें प्लस पॉइंट है क्या निगेटिव है उसके बाद आप किसी से सला लेने जाहिए इनने कि मौन में पहले आपको R&D करना पड़ता है और जिन्दगी हो या गाड़ी जीतेगा वही जो टाइम पे गियर चेंज कर रहा है तो डिसिजन चेंज करना बहुत जादे गलप नहीं है इननोंने बहुत अची बात कही है और मैं इसी बात पे थोड़ा सा और आड़ औन करूगा कि ये जो अपने आपने डिसिजन पे स्टिक कैसे रहें ये कोई अच्छी क्वालिटी नहीं है क्योंकि टाइम तो टाइम आपको अपने डिसिजन को चेंज करना होता है जैसे आप किसी knowledge or experience के बेस पे बोल रहा है फिर चाहे वो positive बोल रहा है चाहे negative बोल रहा है दोनों ही माइने रखता है उसके बाद में research करनी है और फिर research करने के बाद में final decision अपना खुद का होना चाहिए अब वो decision उससे अलग भी हो सकता है जो आपने पहले लिया था और वो same भी हो सकता सर मेरा question दोनों से है आप से how to deal procrastination and laziness हमारा brain है यह बहुत आलसी टाइप का इसको आराम खोजना पसंद है अब थोड़ा सा भी है इसको आराम के और लेके चलेगा न तो फिर उधरी रहेगा आप सोचेंगे 10 मिनट आराम कर लेता है न तो 10 मिनट दो घंटा बना देगा उस कर दो रहुत और लेके ऌस को आप उस पर हावी मत हो निजेगा पर यहाले काम पर मिले काम थीर मिले काम तो आप उसके हिसाब से मतुन butter अउल्म फन्म धर ओश्या कर इसको आप कोई काम कर फोजिए ऑनम कर जीजए बाद में बाद नो्टी केश़ आप काम कर लीजे बात मे छोटे लेवल पर ले आगर कि उस गोल को तोड़ दो यानि वो गोल बहुत बड़ा है उसको break down करो उसके सबसे पहले step पे आ जो कि उसको achieve करने का सबसे पहला step क्या है जैसे गाड़ी चलाना सीखना है उसको सबसे पहला step क्या है अगर घर में कोई नहीं है सिखाने वाला या सिखाने वाली तो बाहर जा करके जो गाड़ी का driving school है उतर जा करके पैसे दे दो अब फस गए ना तो फसा दो अपने आपको दिमाग ये लगाओ कि अपने आपको कैसे फसाया जाए जब हम फस जाते हैं ना तो फिर हमको वो काम करना ही पड़ता है then there is no looking back जब तक आप सोच रहे हो तब तक सोच रहे हो उसको बोलते है paralysis of analysis कि आप सोचते चले जा रहे हैं अपने माइंड में ये करूँगा वो करूँगा वो करूँगा और प्रोक्रास्टिनेट हो रहा है तो उसको छोटे चोटे लेवल पर break down करके उसको कर दो that is number one और जैसी करना शुरू करते हो कोशिश करो कि उसको जब तक कि आप सही से नहीं कर लेते हो उसको छोड़ना नहीं है तो आपकी laziness भी खतम हो जाएगी कई लोगों तो हमने थे कहा है जो सब्ता में कुछ भी नहीं करता हूँ भी संडे को आराम कर रहा है वैसे कहा भी जाता है कि अगर कोई काम आपको करवाना है ना तो ऐसे किसी इंसान को दो जो बिजी है ऐसे आपनी को मद्दो जो खाली है यह परफेक्ट लिगे हम कि अग्छिष भी ठाक आप समझते हैं कि यह भी आगे जी कलगा वो यह काम को खळम करने करें अब आराम नहीं करें एक काम काम होगा उसको लगे यह ऐक ख़तम होगा अब दूसरा करना चाहीँ और वह जिसको तेखिए का ओण तो आराम करना चाहीँ कभी नहीं लाइप में आखरी सांस तक यह पर सब हिंदी में पूछते इंगलिश में पूछते में मोच्पूरी में पूछें जोन भासा ठीक लागे तोने में पूछ दो आज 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 इस पूछे के जाद है नहीं कि जिसे अमनी के पढ़ाही करें निसन तो कभी-कभी डेली टार्गेट्स जो होला तो कंप्लीट नहीं होला अगर टार्गेट्स कंप्लीट भी होला तो फिर इसा इरिटेशन या फिर वो anxiety या फिर और करना है या फिर अभी नहीं हुआ उचे हमेशा रहला तो वो कम कईसे करल जाए दिखें, टार्गेट्स को हम लोगो एक अपने हिसाब से पहले फिट करना चाहिए, ऐसा नहीं कि दूसरे किसी इंसान को देख के अम टार्गेट फिट कर ले, कोई लड़का आठ घंटा पढ़ रहा है, कोई पहली बार भी पढ़ना ही चालू किया, उसको देख के आठ घंट अपनी च्छमता को भी देखिए, हर इंसान की च्छमता अलग है, कंगारू को देख के हाथी चलांग मालेगा पर तोड़के बढ़ जाएगा अब संदीजदर का मोटिवेशन देख के इसका मतलब क्या कि ट्रेन के आगे खड़ा हो जाएगा धगेल देंगे तुमको हला कि यह सा कर देते हैं, लेकिन ऐसा करिएगा लोग, नहीं, छमता पता होना चाहिए आपके अंदर एंजाइटी हो रही है कि मैंने कर तो लिया है, आप यह नहीं कह रहे है कि मैंने कुछ भी नहीं किया है, फिर मैंको एंजाइटी हो रही है, आप यह कह रहे है, तो बेसिकली आपको यह देखना है कि अगर आपके अंदर एंजाइटी हो रही है, तो आपको पढ़ लिया, दिन में मानो 8 गंटे का आपने टार्गेट सेट किया और 6 गंटे पढ़ लिया, या मानो 8 गंटे भी पढ़ लिया, फिर भी anxiety हो रही है कि मैंने 10 गंटे नहीं पढ़ा, तो ये तो अच्छी quality है न, ये तो एक brilliant student की quality है, क्योंकि anxiety उसी को होती है, जो care करता है, को भी बात नहीं, edit कर देंगे, इसको हम, हाँ, जैसे एक मा है, उसको अपने बच्चे को ले करके anxiety होती है, थोड़ी सी भी तबवित खराब होती है, उसको anxiety होती है, चाहिए बच्चा ठीक भी है, डॉक्टर को नहीं होती है, क्योंकि मा को उस बच्चे से प्यार है, तो that means कि आप अपनी पढ़ाई को ले करके serious हो, इस वज़े से आपके अंदर anxiety हो रही है, which is normal, जहां पर प्यार मॉबबत होती है, वहां पर थोड़ी बच्चा ठीक तो होती ही है, ना, समझ रहे हो ना, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, आप लोग समझ रहे हो ना, मैं कहां जा रहा हूँ, जब वो किसी और से बात करती है, तो anxiety होती है, ना, सर, आपकी story हमने सुनी थी, तो एक time आया था जब आप गंगा किनारे जाके बैठ गये थे, उस समय आपको कुछ समझ नहीं आ रहा था, तो उस समय मतलब आपने ये decision कैसे लिया कि अब आगे नहीं, यहां से वाप चाहिए थे, जब में 40 रुपए थे, कैसे घर जाते हैं, और हम गंगा की किनारे चुपचा बठे बठे बठे, हम काई कि अब बहुत टेंशन हो गया, अब घर जाना चाहिए, रूम पे, तो किराई की रूम पे या अदमी सारे लोग रहते है, गय माहा पे तो रूम लॉक ह तो इसे घबराना नहीं है, कभी-कभी गुच्छे की आखरी चावी भी ताला खोल देती है, जो बाते आपने बताई कि घर में प्रॉब्लम्स ही है, यह तो बहुत लोगों ने फेस करी वहाँ पर, आप अकेले नहीं है, बहुत लोगों ने यह प्रॉब्लम्स फेस करी, ब बहुत तरह की स्ट्रगल्स देखी, लेकिन वो सब इतने कामयाब नहीं हो पाई, जितने के आप होए, तो आपके अंदर ऐसा कुछ न कुछ है, जो औरों के अंदर नहीं है, तो वो मैं जानना चाहरा हूं, कि वो ऐसा क्या था, जहांसे कि आपका दिमाग यहां तक सोच प देखी रहा है, तो हम उसको यह कोसिश करते हैं, कि तुम्हें ऐसा लगे कि नहीं हमने 10-20,000 का पड़ लिये हैं यहां पा, वो इमानदारी से कभी कमी है, और हमें सा अगर हम Promise X का करते हैं, तो Deliver 4X करना चाहते हैं, ध्यान से सुनना और ध्यान से समझना इस फर्क को, अग कि हमें मिल रहा है, तीसरी category होती है लोग की, जो इनके जैसे लोग होते हैं, वो क्या करते हैं, वो यह सुचते हैं कि अगर मैंने किसी से 1 रुपे भी लिया, देखा जाए तो 2.200 रुपे कुछ भी नहीं होता है, 2.200 रुपे अगर मैंने लिया, तो कैसे उसको 400 रुपे की वेलियो दू, यह जो थिंकिंग है यही एक फर्क होता है, एक ऐसे इंसान में जो बहुत आगे निकल जाता है, और उस इंसान में जो मीडियो कर रह जाता है, आप अपने आपको अपके उपर समय दीजिए, उसको डेवलब कीजिए, जब आप अपने आपके उपर खर्च क बनते राता है, इसे लोग फलोग में बन जाता है, आपके उंदर नसरे कभी छुपा हुआ है कही नगए जो बहार नगा चाहता है, कभी न कभी आपने सोचा होगा कुछ, कभी तेकि एक चीज आए, एक चीज है, संगत का बहुत अच्छा असर पड़ता है, यह चीज को हम अपने आपको सोचना चाहिए, कि हम केवल जी के मर जाए इसके लिए नहीं आए हैं, लोग कहते हैं कि सर नाम क्यों नहीं बताते हैं, अपने हमारी एक ही सोच है, कि जाने के बाद इस दुनिया से, हमको मतलब एक चीज देना चाहते हैं, स्टूडेंट्स को, कि वो याद क कि इस पैसे की भागदोड की दुनिया में हर कोई दोनों हाथ से लूटने में लगाया है, खाली हाथ जाने के लिए, यह सब को लगाया, तो हर कोई को यह सोचना चाहिए, कि था कोई इनसान, जो इतने कम फीस में इतनी सिक्षा, जो महंगी थी, जो कमाने का रास्ता था, उसको भी एकदम कमपटिशन इतना कर दिये कि आप लोगों को अपनी फीस बढ़ाने में डर लगता है कि अरी यार, लड़कव कमेंट करता है खानसर इतना ले तु आप बश्चा डिए आप बश्चा इंगे तो इंसान कामिःब हो गया, लिगए गर समय सला गया, फिर समय यह तो बेकार है तो पुछ आपको उसे चीज लाना जागी जिए यह उनको एट बच्चो जो तयार हो एँ उनको एट चीज अन टाम दिखे उनको यह तो इंट आइं टाइम पर इखे सभ़ाजर आप मेरी बात नहीं समनें में में अग्या है यही होता है सर निशर का मोटिवेशन जादे हो जाता है जब आप प्रॉगलिंग फेज में हैं, तो कम से कम चीजों को अपने उपर खर्च किजेए जादे से जादे से जादे सीखने में खर्च किजेए अगर आपको राजा बनने का सुख है तो गुलाम की तरह मेहनत करना सिखिए तब राजा बनने यह दुख यह दर्द यह सब तेरे अंदर है तू अपने बनाए इस पिजडे से बाहर निकल के देख तू अपने आप में एक सिकंदर है थैंक यू सो मच सर पर कमिंग बहुत मज़ा आया मेरे को आपके साथ में इंट्रैक करके I'm sure आप लोगों को भी बहुत मज़ा आया होगा थैंक यू सो मच जी अपने मच जी